इसलामाबाद हाई कोट ने मंगलवार को पाकिस्तानी जेलों में बंद भारती नागरेकों के मामले में से एक केस की सुनवाई की जिसमें उन भारती नागरेकों का मुद्दा उठाया गया जो अपनी सजा पूरी तो कर चुके हैं लेकिन फिर भी वे पाकिस्तानी जीलों में बंद हैं इतना ही नहीं उनकी रास्ट्रियता की पहचान तक हो चुकी है फिर भी पाकिस्तान उन्हें रहा नहीं कर रहा इस केस का कुलभूशन जादव मामले से कोई लेना देना नहीं था लेकिन पाकिस्तान इस केस को भी जादव मामले से जोडने की कोशिश कर रहा है ये पाकिस्तान की नई चाल है जिसके जरिये पाकिस्तान भारती एमिशन को सुनवाई के दोरान मौजूद होने और कारवाई में शामिल करने की कोशिश कर रहा है इसके पहले भारत ने ये साफ कर दिया था कि जब तक पाकिस्तान जाधव केस से सम्मंधित सभी दस्तावेश पेश नहीं कराता और कुईन्स काउंसल को जाधव केस लड़ने की अनुमती नहीं देता तब तक भारतिय पक्ष पाकिस्तानी अदालत में किसी भी समीक्षा की सुनवाई में हिस्सा नहीं लेगा गौर तलब है कि भारत ने पाकिस्तान से कुल भूशर जाधव के लिए कुईन्स काउंसल की मांग की थी वहीं कुल भूशर जाधव केस के सवाल पर भारतिय विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अनुराक श्रीवास्ताव ने कहा हमने जाधव के लिए कुईन्स काउंसल की अनुमती देने के लिए कहा था इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जुलाई 2019 में कुल भूशर जाधव पर आदेश दिया था लेकिन पाकिस्तान ने मामले से जुड़े सभी दस्तावेज अब तक हमें उपलब्ध नहीं कराए है साथ ही उन्होंने कहा कि अंतराश्ट्रिय कोर्ट के आदेश को पूरी तरह लागो किया जाना चाहिए जानकारी के मताबिक इसलामाबाद हाई कोर्ट की एक बड़ी बेंच ने मंगलवार को कुल भूशर जाधव मामले में कानूनी वकील की नियुक्ती के लिए सरकार की याचिका पर फिर से सुनवाई शुरू कर दी थी दरसल जाधव की मौत की सजा के खिलाफ समीक्षा याचिका दायर करने के लिए एक वकील की नियुक्ती की जानी है लेकिन अब इस मामले की अगली सुनवाई 14 जनवरी तक के लिए टाल दी गई है